तो अभी Adani group के ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट, अब देखिए लोग ना यहाँ पर समझ ही नहीं पाए, इवन मैं खुद नहीं समझ पाया और आपको बता नहीं पा रहा था कि यहाँ पर जो स्लोनेस है Adani group के अंदर, जो शांति है, वो हम सोच रहे थे कि शॉर्ट सेलिंग वैसे ऐसा नहीं है। यहाँ पर जो शांति है, जो यहाँ पर वर्डिक्ट यहाँ पर आया था supreme court का और फैसला देना था दो महीने के अंदर, कमेटी को रिपोर्ट देनी है दो महीने के अंदर जो आया था, उसका समय जो है वो पूरा होने वाला है। इस पर किसी का ध्यान अब गया ही नहीं और वो समय पूरा होने वाला है। कब होगा जरा देखिएगा। तो आपका तीन मार्च, तीन मार्च के आसपास, दो मार्च इसमें है, supreme court बता रहे दो मार्च और लमसम यहाँ पर ना दो मार्च को आपका ये वर्डिक्ट हुआ था और बनाई गई थी कमेटी supreme court की तरफ से और वो कमेटी को दो महीने के अंदर रिपोर्ट देनी है। दो मई को ये टाइम पूरा हो जाएगा और अभी तक रिपोर्ट नहीं आई है, यानी कि आपकी रिपोर्ट किसी भी समय आ सकती है Adani group के ऊपर। हो सकता है हॉलीडे डेज में आ जाए, कल परसों में आ जाए, या फिर यहाँ पर जो है दो मई से पहले या दो मई के दिन आ जाए, ठीक है ना। लेकिन आपकी रिपोर्ट जो है हिंडनबर्ग और supreme court के ऊपर यहाँ पर जो के, जो यहाँ पर आपका मॉरिशस में जो कंपनीज हैं, जो शेल कंपनीज हैं, उनका जो एक ब्यौरा देना था उसके ऊपर पूरी पुख्ता रिपोर्ट आने वाली है। इसीलिए आपको यहाँ पर जो है ना Adani group में आज दो परसेंट का रिएक्शन आज डाउन साइड आपको देखने को मिली है, because यहाँ पर जो है ना कहीं ना कहीं ये डर बन रहा है कि हॉलीडे डेज में यहाँ पर जो है ना वो ना आ जाए, यानी कि कल और परसों के बीच में रिपोर्ट ना आ जाए, इसीलिए बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरती जा रही है और खासकर एफ एंड स्टॉक्स में। और मैं आपको बता दूं अडानी एंटरप्राइजेस को ट्रैक करिए, अगर आप अडानी ग्रीन के शेयर होल्डर है, अडानी पावर के शेयर होल्डर है या ए टू जेड कुछ भी, क्योंकि आपकी पेरेंट कंपनी जो है ना वो अडानी एंटरप्राइजेस है और इसीलिए जो है ना वो बाई बैक का जो न्यूज़ है वो इतना ज़्यादा अडानी पोर्ट भी रिएक्ट नहीं किया है, ठीक है ना, क्योंकि उसे पता है, अडानी पोर्ट के लोगों को पता है कि यार यहाँ पर ना अभी वर्डिक्ट आना है। कुछ स्मार्ट पीपल्स यहाँ पर ध्यान रखे होंगे, लेकिन रिटेल इन्वेस्टर तो ऑलमोस्ट भूल गया होगा, मेरे हिसाब से तो भूल ही गया होगा, क्योंकि दो महीने बहुत लंबा टाइम है और वो डेट तो भूल गए होंगे कि दो महीने कब, कुछ ही लोग यहाँ पर जानते होंगे। तो अभी आप समझिए कि यहाँ पर जो है Adani group के अंदर जो कोई एक्शन नहीं बन रहा है, किसी भी स्टॉक के अंदर आपको एक्शन नहीं देखने को मिल रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ शांत है, उसी लेवल पर सुस्ता रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है ना जो वर्डिक्ट यहाँ पर दिया था supreme court ने, अब यहाँ पर जो दो महीने पूरे होने वाले किसी भी वक्त छः सात दिन के अंदर भीतर ही भीतर कब आ जाएगी किसी को पता नहीं चलेगा। तो अभी ना जब पता चलेगा तो आप एकदम एक्शन नहीं ले पाएंगे, ठीक है ना। तो वर्डिक्ट जो है वो आपका आने वाला है, इसीलिए यहाँ पर जो है ना स्टॉक्स के अंदर सुस्ती दिख रही है। और अभी देखिए सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट यही है, अडानी एंटरप्राइजेस नहीं गिरना चाहिए। अगर ये गिरता है तो फिर बाकी कंपनियों पर सीधा असर पड़ेगा, जो अच्छा बिल्कुल भी आप समझ रहे हैं नहीं होगा।
तो अभी देखिए लेवल्स क्या है, पंद्रह सौ तिहत्तर रुपये नहीं टूटने चाहिए। कल भी हम बात कर रहे थे और कल ये मैं बात कर रहा था कि शॉर्ट सेलिंग इसके अंदर अलाउड नहीं है इन सभी स्टॉक्स के अंदर, इसीलिए कहीं ना कहीं वॉल्यूम जो है ना वो पिछले बार के मुकाबले इस बार कम है हर स्टॉक के अंदर। अगर आप वॉल्यूम का चार्ट देखें तो उतना नहीं दिखेगा। अगर थोड़ी बहुत यहाँ पर जो है ना अचानक से कोई मूव आ गया, जैसे यहाँ पर जो है ना आपका चार पाँच परसेंट का आपका अडानी पावर हुआ, विलमार हुआ, इनके अंदर मूव आया तो वो एक ट्रेडिंग पर्पज से होगा और इसलिए यहाँ पर कहीं ना कहीं उसमें जो है ना वॉल्यूम दिखेंगे। लेकिन एवरेज वॉल्यूम अगर आप देखें कुछ दिनों से तो वो लो ही है। तो अभी देखिए यहाँ पर ना आपका पंद्रह सौ तिहत्तर पॉइंट पचास का जो लेवल है वो ब्रीच नहीं होने चाहिए। क्या अगर यहाँ पर जो है ना आप, आप एक सवाल होगा कि अगर सारी चीज़ें फेवर में नहीं आई, कुछ एक आध गलती निकल आई Adani group के अंदर की, यार जो शेल कंपनीज है वो कहीं ना कहीं टारगेट करके रखी थी अडानी group के ऊपर और उनका कुछ लेना देना नहीं है, मतलब उनका कुछ फर्जीवाड़ा है, वो शेल कंपनीज ठीक काम नहीं करती, तो ऐसे में क्या होगा? देखिए कुछ भी अगर नेगेटिव आता है उस रिपोर्ट के अंदर तो फिर आप समझ ही सकते हैं कि 52 वीक ना लो वो ओपन है, 52 वीक लो ओपन है सबके लिए, वो खुले हैं और अचानक से यहाँ पर जो है ना गिरावट स्टार्ट हो जाएगी। अडानी एंटरप्राइज ये पंद्रह सौ तिहत्तर तो पता भी नहीं चलेगा एक दिन में। तो ये ऐसा सिनेरियो रहेगा अगर उस रिपोर्ट में यहाँ पर खराबी आ जाती है। लेकिन अगर यहाँ पर जो है उस रिपोर्ट में अगर यहाँ पर जो है ना सब कुछ ठीक आ गया, वो शेल कंपनी से कुछ नहीं, वो कुछ है लोग हैं या उनका कुछ फंड है और वो जगह जगह ट्रेड करते हैं, ऑब्वियस सी बात है सिर्फ Adani group के अंदर नहीं बाकी जगह पर भी ट्रेड करते हैं। तो अगर ऐसा कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आती है, पॉजिटिव निकल के आता है कि कोई दिक्कत की बात नहीं है, वो जो कंपनी है वो एक्चुअल में होल्डिंग करती हैं वगैरह वगैरह, तो ऐसे में क्या होगा, ऐसे में आपका बाईस सौ पता नहीं चलेगा कब गया, बाईस सौ अचानक से एक्शन होगा, जिस तरफ होगा वो मूवमेंट ना वो बहुत तेज होगा, लेकिन किस टाइम आ जाए ये कुछ भरोसा नहीं है। तो अडानी एंटरप्राइजेस के ऊपर सब कुछ डिपेंड करता है। अगर ये इसके अंदर ना कुछ गड़बड़ी यहाँ पर हो गई ना जरा सा भी, तो फिर यहाँ पर लेने के देने पड़ जाएंगे Adani group के स्टॉक्स के अंदर। लेकिन अगर यहाँ पर ना खिंच गया ये, तो फिर आप ये समझिएगा कि कोई पकड़ नहीं पाएगा Adani group को। तो फिर ये भी आपके सामने है, बहुत दूर तक नहीं तो मतलब ये इसका मतलब ये नहीं कि 52 वीक हाई लग जाएंगे, लेकिन वो एक्चुअल में ना वो आपका जो एक सुस्तपन है और जो गिरावट है उससे आपका बचना हो जाएगा अडानी स्टॉक्स, और अडानी स्टॉक्स रिकवर करने लगे धीरे धीरे। तो ये यहाँ पर ना ऐसा सिनेरियो रहने वाला। तो अडानी एंटरप्राइजेस के ऊपर नजर रखिए, सब कुछ इस पर ही टिका हुआ है बिकॉज ये पेरेंट है। और यहाँ पर मुझे नहीं लगता ये कि एक सही बात होता है, जो रिपोर्ट आएगी ना कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं एक दो अगर कुछ मिस्टेक हो गई होगी हो गई होगी, ठीक है ना, वो हर कंपनी कहीं ना कहीं हो ही जाती है। लेकिन अगर ये बच गए, मुझे लगता है कहीं ना कहीं बचे आएंगे, क्योंकि अगर ना ये वर्डिक्ट से पहले 2 मई से पहले अगर आपका पंद्रह का लेवल अगर ब्रीच हो गया तो फिर आप समझ जाइए कि कहीं ना कहीं कुछ फनक है, कुछ गलत होने की। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगेगा कि यस, कुछ कुछ ना कुछ ना कुछ तो पक रहा है इसके अंदर। अब ये डायरेक्टली नहीं कह सकते, हो सकता कि कोई पोजीशनिंग बनाए, लेकिन अगर ये लो टूटता है 52 वीक लो टूटता है तो फिर ये ठीक नहीं होगा, ठीक है ना। लेकिन अगर ये संभला रहता है, थोड़ी सी तेजी हो जाती है, जरूरी ये नहीं कि बाईस सौ का लेवल टूट जाए। दो मई से पहले अगर इसका ना थोड़ा अच्छे लेवल आ गया, अठारह सौ, उन्नीस सौ, दो हज़ार का हो गया, तो फिर एक समझ में आता है कि हाँ भाई, लगता है कुछ लोग पॉजिटिव मान के चल रहे हैं उस रिपोर्ट को, और कहीं ना कहीं यहाँ पर पॉजिटिव ही यहाँ पर जो है रिपोर्ट आना चाहिए। तो ऐसा कहीं ना कहीं सिनेरियो बना है, लेकिन असल में उस रिपोर्ट के अंदर क्या होगा वो किसी को नहीं पता है, क्योंकि इस वक्त ना supreme court का रवैया जो है वो बहुत सख्त है हर चीज़ में, तो वो ना वो खुलेगा नहीं, वो सीधे कमेटी जो है ना वो रिपोर्ट supreme court को देगी, अचानक से supreme court का वर्डिक्ट आ जाएगा। तो तैयार रहिए, ये रहा पूरा एक्शन, कैसे क्या पोजीशन करनी है आप देख लीजिए। मेरे लिए तो मेरे हिसाब से तो यही है कि जब आ जाए उसके बाद कुछ करिएगा, अदरवाइज ना कॉल पुट बहुत महंगी है। अगर आप एफ एंड ओ में ही पोजीशन बनाओगे ज़्यादातर, तो मैं आपको बता दूं कॉल पुट बहुत महंगी है, खाम खाम पैसा इधर उधर हो जाएगा, रहने दो, बच के रहो। किसी को लेना ही है, कोई रिस्क टेकर है तो फिर वो देख लीजिए, लेकिन कोई रिस्क नहीं ले सकता तो दूर रहिएगा थोड़ा सा। सो उम्मीद है आप पूरी बात यहाँ पर जो है अच्छी लगी होगी। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आपको इस वीडियो का कोई प्रॉब्लम, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कहिए। और अपनी वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।